Dear students, plant physiology के इस चैप्टर के अंदर आज हम पढ़ेंगे एंटी ट्रांसपेरेंट्स यानी प्रतिवाष्पोत्सर्जक। एंटी ट्रांसपेरेंट क्या होते हैं ये देखिए, यानी ये वो पदार्थ होते हैं जो कि प्लांट की लीव से जो पानी वगैरह वाष्प के रूप में उड़ता है उसको रोकने का कार्य करते हैं। तो ये वो पदार्थ हैं जो कि मेटाबॉलिक एक्टिविटी जो प्लांट्स की होती हैं उनको प्रभावित किए बिना रेस ट्रांसपायरेशन की जो रेट होती है उसको कम कर देते हैं और ये पदार्थ ही प्रतिवाष्पोत्सर्जक या एंटी ट्रांसपेरेंट कहलाते हैं। और ये सब केमिकल होते हैं जो स्टोमेटा को आंशिक रूप से बंद कर देते हैं और इससे ट्रांसपायरेशन की जो दर है वो कम हो जाती है। और ये पदार्थ अधिक ड्राई कंडीशन में प्लांट को आ, सूखने से बचा सकते हैं। यानी ड्राई कंडीशन के अंदर हम जानते हैं कि हाई टेम्परेचर जब होता है तो प्लांट का जो पानी है वो वाष्प के रूप में पत्तियों के द्वारा अधिक उड़ता है और अगर पौधे को पानी कम मिलता है तो उसके अंदर मुरझाने की स्थिति आ सकती है। इसलिए एंटी ट्रांसपेरेंट के द्वारा प्लांट का जो पानी उड़ता है वाष्प के रूप में ट्रांसपेरेशन क्रिया के द्वारा उसको रोका जा सकता है। और एक जो आइडियल जो ट्रांस एंटी ट्रांसपेरेंट है उसके अंदर कौन कौन से गुण होने चाहिए, तो इसमें सबसे पहले है जैसे सभी लिविंग के लिए जो एंटी ट्रांसपेरेंट काम में लिया जा रहा है वह नॉन टॉक्सिक होना चाहिए। यानी जितने भी जीवित आसपास रहते हैं और उस प्लांट को भी नुकसान नहीं होना चाहिए, यानी वह नॉन टॉक्सिक होना चाहिए। और इसका प्रभाव गार्ड सेल्स तक ही होना चाहिए। यानी जो एंटी ट्रांसपेरेंट काम में लिया जा रहा है वह सिर्फ द्वार कोशिकाओं को ही कंट्रोल में रखे और इसका प्रभाव शॉर्ट पीरियड व रिवर्सिबल होना चाहिए। यानी ऐसा नहीं है कि एंटी ट्रांसपेरेंट को अपन ने यूज़ किया और आवश्यकता के अनुसार प्लांट को ऑक्सीजन भी वहाँ से नहीं मिल पा रही है या वहाँ से सी ओ टू भी नहीं मिल पा रही है, क्योंकि स्टोमेटा इसके अंदर बंद हो जाते हैं। तो इसका प्रभाव कुछ अवधि के लिए होना चाहिए और रिवर्सिबल होना चाहिए, यानी कुछ समय के बाद में स्टोमेटा खुलने चाहिए। सी ओ टू और ओ टू के लिए परमेबल होने चाहिए, अर्थात जो एंटी ट्रांसपेरेंट काम में लिया जा रहा है उसके आर पार सी ओ टू और ओ टू का एक्सचेंज होना चाहिए ताकि रेस्पिरेशन और फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया जारी रह सके। ये एंटी ट्रांसपेरेंट उपयोग में आसान और सस्ते होने चाहिए। और एंटी ट्रांसपेरेंट प्रकृति के आधार पर दो प्रकार के होते हैं। जो फर्स्ट जो टाइप है वह है फिल्म फॉर्मिंग कंपाउंड्स, यानी पलत इसके अंदर जो एक लेयर बनती है वो लेयर बनाने वाले कंपाउंड्स इसके अंदर शामिल हैं। तो इस ग्रुप में कम विस्कोसिटी वाले पदार्थ, श्यानता वाले पदार्थ जैसे वैक्सी पदार्थ हैं और कलरलेस प्लास्टिक या सिलिकॉन या ऑयल्स को यूज़ किया जाता है। ये प्लांट पर स्प्रे किए जाते हैं तथा सरफेस पर ये पदार्थ एक पतली परत बनाते हैं। ये पानी के लिए अपारगम्य होते हैं, यानी इनके आर पार पानी नहीं जा सकता है, लेकिन ये बहुत ही कम उपयोगी होते हैं क्योंकि इनसे सी ओ टू और ओ टू की जो परमिबिलिटी है वह कम हो जाती है। तो ये फर्स्ट टाइप थी फिल्म फॉर्मिंग कंपाउंड्स की। दूसरी कैटेगरी है स्टोमेटल इनहिबिटर, यानी पर्णरंध्रों को बंद करने वाले, इनके निरोधक होते हैं। तो इस ग्रुप में संश्लेषित पदार्थ यानी सिंथेटिक मटेरियल काम में लेते हैं जो स्टोमेटा को पार्शियली बंद करते हैं और सी ओ टू और ओ टू के एक्सचेंज पर इनका कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। तो ऐसे पदार्थ इसके अंदर शामिल किए गए हैं जैसे कुछ फंगिसाइड्स, हर्बिसाइड्स व ग्रोथ रेगुलेटर्स भी आ, एक प्रकार से स्टोमेटा को बंद करने का कार्य करते हैं। इसके अलावा फिनाइल मर्क्यूरिक एसीटेट जो कि एक फंगिसाइड है, इसका 10 की पावर माइनस चार नॉर्मलिटी का जो सॉल्यूशन है उसका स्प्रे दो तीन सप्ताह तक स्टोमेटा को आंशिक रूप से बंद कर देता है। और एसिटिल सैलिसिलिक एसिड जिसको एस्पिरिन कहा जाता है, कुछ प्लांट्स में प्राकृतिक रूप से मिलता है जो लो कंसंट्रेशन होने के बावजूद भी स्टोमेटा को बंद करने के लिए इंड्यूस करता है। और इसी प्रकार एब्सिजिक एसिड भी स्टोमेटा को बंद करने की एबिलिटी रखता है। तो इनकी नेचुरल जो कंसंट्रेशन 0.03 से अधिक की सांद्रता पर सी ओ टू भी एक प्रकार से एक नेचुरल Antitranspirants ही होता है। यानी अगर वायुमंडल के अंदर सी ओ टू की कंसंट्रेशन 0.03 से अगर अधिक हो जाती है तो स्टोमेटा अपने आप ही बंद होना शुरू हो जाते हैं। अब इसमें एक नेक्स्ट टॉपिक जुड़ा हुआ है सिग्निफिकेंस ऑफ ट्रांसपायरेशन, यानी वाष्पोत्सर्जन की इम्पोर्टेंस या इसकी महत्ता क्या है। तो इसमें पहला तो इसका जो यूज़ है ट्रांसपायरेशन का वह है एब्जॉर्प्शन ऑफ वाटर, क्योंकि जड़ों द्वारा सॉइल वाटर के अवशोषण की क्रिया ट्रांसपायरेशन द्वारा ही प्रभावित होती है।
और जो पौधे फास्ट ट्रांसपायरेशन दर्शाते हैं उनमें जाइलम की जो सेल्स होती हैं हमेशा नेगेटिव टेंशन के अंदर रहती हैं और इस ऋणात्मक तनाव के कारण ही जड़ें भूमि से जल को अवशोषित करती हैं। तो ये एक इम्पोर्टेंट सिग्निफिकेंस है, क्योंकि जब पौधों से ट्रांसपायरेशन होता है यानी पानी भाप बन करके जब उड़ता है, उस कमी पूर्ति को करने के लिए जड़ों से पानी अवशोषित होता है, क्योंकि उसमें जाइलम की जो सेल्स होती हैं वो एक ऋणात्मक टेंशन के अंदर आ जाती हैं। दूसरा सिग्निफिकेंस है mineral absorption and ascent of sap. Ascent of sap से प्लांट्स में जल के द्वारा घुलित लवण भी जाते हैं। जब पौधा जल अवशोषित करता है तो उसके साथ में लवण भी अवशोषित होते हैं, जो कि पौधे की वृद्धि के लिए आवश्यक होते हैं। तो अगर ट्रांसपायरेशन की क्रिया नहीं होगी, यानी पानी उड़ेगा नहीं पौधों का, तो पौधों के की जड़ों के द्वारा भी जल अवशोषण की क्रिया नहीं होगी, और यह क्रिया नहीं होगी तो पौधों को लवण वगैरह की प्राप्ति भी नहीं हो पाएगी। तीसरा है रेगुलेशन ऑफ प्लांट टेम्परेचर, यानी ट्रांसपायरेशन की क्रिया प्लांट्स में एक प्रकार से कूलिंग इफेक्ट डालती है और इससे पौधों का टेम्परेचर नहीं बढ़ पाता है। तो ताप नियंत्रण के लिए भी ये जो ट्रांसपायरेशन की क्रिया है पौधों के अंदर यह इम्पोर्टेंट रोल प्ले करती है। नेक्स्ट है हार्मफुल इफेक्ट ऑफ ट्रांसपायरेशन, यानी ट्रांसपायरेशन के नुकसानदायक प्रभाव क्या-क्या हैं। तो जल के विभिन्न जो इसमें जो फिजियोलॉजिकल एक्टिविटीज़ हैं उन सब के लिए जल आवश्यक होता है, और ट्रांसपायरेशन की क्रिया द्वारा जल का की जो कमी होती है पौधों के लिए ये हार्मफुल हो सकती है। अगर पौधा अधिक ट्रांसपायरेशन करता है तो वह मुरझाने लगता है और इस क्रिया से इस क्रिया के जो नुकसानदायक प्रभाव हैं वो लिथल सिद्ध हो सकते हैं। ट्रांसपायरेशन की क्रिया से प्लांट्स में जल की कमी होने पर प्लांट में इंजरी हो जाती है। तो ट्रांसपायरेशन के द्वारा कुल अवशोषित जल का 97% जो भाग है वो वाष्प के रूप में उड़ जाता है, और जो पौधे जल अवशोषित करते हैं उसमें कुल जल का केवल 3% भाग ही पौधे जैविक क्रियाओं के अंदर काम में लेते हैं। और कर्टिस 1926 ने कहा है कि ट्रांसपायरेशन इज इसेंशियल एविल, यानी ट्रांसपायरेशन एक आवश्यक बुराई है। और स्टीवर्ड के अनुसार ट्रांसपायरेशन को कहा गया है कि ट्रांसपायरेशन एक अनअवॉइडेबल एविल है।
यानी ऐसी बुराई है जिसे बचा नहीं जा सकता है, क्योंकि लाइट में फोटोसिंथेसिस क्रिया के लिए स्टोमेटा CO2 के प्रवेश के लिए खुले रहते हैं, लेकिन साथ ही जल भी वाष्प के रूप में उड़ जाता है और स्टोमेटा का इसमें कोई नियंत्रण नहीं होता है। तो ये हमने देख लिया है कि ट्रांसपायरेशन की क्रिया के द्वारा पौधों का जो जल है वो वाष्प के रूप में उड़ जाता है और इस कमी को पूरा करने के लिए पौधे पानी भी अवशोषित करते हैं। लेकिन हम जानते हैं कि स्टोमेटा का खुला होना भी ज़रूरी है, क्योंकि गैसियस एक्सचेंज के लिए स्टोमेटा का खुला होना ज़रूरी है। तो दिन के समय जब जैसे सी ओ टू के प्रवेश के लिए स्टोमेटा खुले होते हैं तो उस समय भी जल की कुछ मात्रा निकल जाती है, क्योंकि सी ओ टू के प्रवेश से ही फोटोसिंथेसिस क्रिया संभव हो पाती है। और स्टोमेटा के खुलने से जो पानी, पौधों का जो पानी है वो वाष्प के रूप में उड़ जाता है। तो इस प्रकार से यह एक अनअवॉइडेबल एविल है। तो ये इसके सिग्निफिकेंस थे। इसके बाद में मिनरल न्यूट्रिशन वाला चैप्टर अपन शुरू करेंगे, जिसको नेक्स्ट वीडियो लेक्चर के अंदर पढ़ेंगे। Thank you.